Hello friends, Divine Life Association team के UPSC science and technology quiz segment में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपना ये सेगमेंट, वो भी कुछ प्रश्नों के साथ और उनके उत्तरों के साथ। पहला प्रश्न, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। देखो, लगभग यही कहानी आपको हर प्रश्न में दोहरानी है, ठीक। हम आपके लिए डायरेक्टली सही स्टेटमेंट्स पढ़ देंगे हर प्रश्न में, ठीक। तो पहला प्रश्न, निम्न कथनों पर विचार कीजिए में स्टेटमेंट पहला है, पीएसएलवी लिक्विड स्टेजेस से लैस होने वाला पहला भारतीय प्रक्षेपण यान है। दूसरा, मार्स ऑर्बिटर स्पेसक्राफ्ट को पीएसएलवी का उपयोग करके लॉन्च किया गया है। दूसरा प्रश्न, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। फिर से सही स्टेटमेंट्स पढ़ रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। पहला स्टेटमेंट है, जीएसएलवी एम के थ्री को चार टन वर्ग के उपग्रहों को जियो सिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट और लगभग 10 टन वाले उपग्रहों को लो अर्थ ऑर्बिट में ले जाने के लिए डिजाइन किया गया है, जो जीएसएलवी एम के टू की क्षमता से दोगुना है। अब नेक्स्ट, हाल ही में ऑपरेशनल साउंडिंग रॉकेट के तीन वर्जन्स लॉन्च किए जा चुके हैं, ठीक। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। जैसा कि हमने पहले ही बोला था कि आपको यही कहानी दोहरानी पड़ेगी। डायरेक्टली सही स्टेटमेंट नंबर वन, शुक्र पृथ्वी की तुलना में पीछे की ओर घूमता है। Statement number two correct statement है ये। शुक्र का कोई चंद्रमा या मून नहीं है। स्टेटमेंट नंबर थ्री, बृहस्पति हमारे सौर मंडल का सबसे विशाल ग्रह है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए, वही कहानी। पहला सही स्टेटमेंट है, क्षुद्र ग्रह अधिकतर मंगल और बृहस्पति ग्रह के बीच सूर्य की परिक्रमा करते हुए पाए जाते हैं। नेक्स्ट, जब उल्का पिंड तेज गति से पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते हैं और जलते हैं तो हम आग के उस जलते हुए गोले को उल्का कहते हैं। अब हमारा लास्ट क्वेश्चन आ गया। इसमें कहा गया है कि सत्य कथन का चयन कीजिए। देखो सही कथन है, भारतीय राष्ट्रीय उपग्रह इनसैट प्रणाली एशिया पैसिफिक क्षेत्र की सबसे बड़ी घरेलू संचार उपग्रह प्रणाली में से एक है।
अब चलिए दोस्तों, हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, इंडियन नेशनल सैटेलाइट के साथ जियोस्टेशनरी ऑर्बिट में कितने ऑपरेशनल संचार उपग्रह रखे गए हैं? आंसर है नो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, resource sat one, two, two A, Cartosat one, two, two A, two B, RISAT one, RISAT two, ocean sat one and two, Megha ट्रॉस्फिकस, सरल और SCAT sat one and two किस प्रकार के सैटेलाइट्स हैं? बहुत ही कठिन क्वेश्चन था, लेकिन कुछ कुछ जो सरल आपको लगे इस तरह से वो याद कर लीजिएगा। इसका आंसर है अर्थ ऑब्जर्वेशनल सैटेलाइट्स। कैसे सैटेलाइट्स हैं? अर्थ ऑब्जर्वेशनल सैटेलाइट्स। अब दोस्तों ये प्रश्न यहीं पर हुआ समाप्त और इसी प्रश्न के साथ हमारा ये सेगमेंट भी यहीं पे खत्म हो गया। लेकिन फ्रेंड्स, हम आपसे एक रिक्वेस्ट ज़रूर करेंगे कि वो ये कि आप सभी लोग इस सेगमेंट को ज़रूर एंजॉय कीजिए जो कि आप करते हैं, और साथ ही इसे उन लोगों तक ज़रूर से ज़रूर पहुंचाने की पूरी कोशिश कीजिएगा जो लोग इंटरनेट फैसिलिटी का लाभ नहीं उठा पा रहे हैं, है ना। तो इसी छोटे से रिक्वेस्ट के साथ हम आप सभी के ढेर सारे प्यार, जुनून, जज्बात और कड़ी मेहनत के साथ साथ आप सभी के उस कोशिश को भी दिल से सलाम करना चाहेंगे जिसकी बदौलत ना सिर्फ आप सभी नई नई ऊंचाइयों को छू रहे हैं, बल्कि साथ ही आप सभी हर क्षेत्र में अपनी योग्यता का परचम लहरा पाने में भी भली भांति सक्षम हैं। तो दोस्तों, इसी बात के साथ और इसी गर्व की भावना को अपने मन में संजोए हुए एक बार फिर पूरी डिवाइन लाइफ एसोसिएशन टीम की ओर से हम आप सभी को कहना चाहेंगे दिल से प्यार भरा नमस्कार।